पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार लक्ष्मी जी को अपने आप पर बहुत अभिमान हो गया था। उन्हें यह लगने लगा था कि पूरा जगत उनकी पूजा करता है, उन्हें पाने के लिए लालायित भी रहता है। विष्णु जी उनकी इस भावना को समझ गए थे। विष्णु जी ने माता लक्ष्मी का घमंड व अहंकार ध्वस्त करने का सोचा। उन्होंने उनसे कहा कि भले ही आपको सारा संसार पूजता है, सभी आपको पाने के लिए व्याकुल रहते हैं, लेकिन आप में एक बहुत बड़ी कमी है। यह सुनते ही मां लक्ष्मी को लगा कि ऐसा क्या है जिसकी उनमें कमी है। मां लक्ष्मी ने विष्णु जी से अपनी इस कमी को जानना चाहा। तब विष्णु जी ने कहा कि एक स्त्री तब तक पूरी नहीं होती जब तक वो मां नहीं बनती है। आप निसंतान हैं, इसलिए आप अपूर्ण हैं। यह जानकर लक्ष्मी जी को बेहद दुख हुआ। उन्होंने अपनी पीड़ा अपनी सखी को बताई। साथ ही उन्होंने कहा कि उनके तो दो पुत्र हैं, वो उनमें से श्री गणेश को उन्हें गोद दे दें। मां लक्ष्मी का दुख देख माता पार्वती ने फैसला किया कि वो गणेश जी को उन्हें गोद दे देंगी। उन्होंने गणेश जी को माता लक्ष्मी को गोद दे दिया। बस तब से ही भगवान गणेश माता लक्ष्मी के दत्तक पुत्र माने जाने लगे। गणेश को पुत्र रूप में पाकर माता लक्ष्मी बेहद प्रसन्न हुई। तब मां लक्ष्मी ने कहा कि जो उनके साथ गणेश जी की पूजा नहीं करेगा वो उसके पास वास नहीं करेंगी। इसलिए सदैव लक्ष्मी जी के साथ उनके दत्तक पुत्र भगवान गणेश की पूजा की जाती है।